जौनपूर में STF और पुलिस ने एक प्राइविट कमपनी के कार खाने में छापा मार का नकली सिमेंट बनाने की कारुबार का भंडा फोड किया है मौके से कमपनी के डारेक्टर सहित कुल पांच लोगों को गिरफतार किया गया है नकली सिमेंट सिमेंट बनाने का समान भी बनामत किया गया है पुलिस के अनुसार सिद्वन और द्योगिक शेतर में स्थेत बिसेसी हाई टेक प्राइवेट लिमिटेड के नाम से संचाल इदकार खाने में नकली सिमेंट बनाकर अलग-अलग कंपनी की प्रिंटेड बोरियों में बेशने की सूचना स्थेफ को मिली थी उसे आधार पर स्थेफ ने ब्रसपतिवार की रात में सुरेरी रामपूर और मडियाहू थाने की टीम के साथ छापा मारा आपर पुलिस अधिक्षक ग्रामिर शेलेंदर कुमास सिंग ने बताए कि प्रथम दरस्थियां पता चला है कि कंपनी में नकली सिमेंट बनाने का काम चल रहा था मुकादमा दाजकर कारवाई की जा रही है प्थाकथित नकली सिमेंट बनाने के तमाम चीजें यानि उसकी बूरियां और सिमेंट और अन्य चीजें ये रिकवर भी है और मोके से आच अभ्यूक्ट भी पकड़े गया हैं ग्रतार हुए हैं और इस प्रक्रण में समची धाराओं के अभ्योग में जी कर लिया गया है और मोके से कुल मिलाकर एक अदद सीप्यू आठ अदद डाई सतर बंडल प्रिंटेड गूरियां 31 बंडल साधी गूरी 758 गूरी नकली सिमेंट और साथ अदद मुबाईल फोन ये मोके से रिकवर कि लिए गये हैं और मांच अभ्यूद भी ग्रफतार पर लिए गये हैं संची धराओं पर लिए गया है और आगे इसमें साक्षण ब्लंद विविश्णा कर रहा है पूस्ते हैं